हर्याना में हार्थ के बाद कॉंग्रेस में बंथन का दौर चलेगा तो सहयोगी दल भी आखे दिखा रहे हैं महराश चुनाफ सर पर हैं और उद्धफ ठाकरे की पार्टी ने दो टूक ये कहा है कि कॉंग्रेस को गडबंधन धर्म निभाना चाहिए था कॉंग्रेस अपना आत्म चिंतन करे आने वाले राज्यों के चुनाव में कॉंग्रेस गडबंधन को साथ लड़े महराश में सीन कैंडिट की गोश्णा चुनाफ से पहले होनी चाहिए तो यूपी महराश दिली तक चुनावी तना तनी जारी है दिली में आप अकेले चुनाव लड़ेगी हर्याना में हार के बाद कॉंग्रेस और साथियों में तकरार किस्तिती पैगदा हो गई है कि यहाँ पर कॉंग्रेस ने अकेले चुनाव लड़ा था, सरयोगी दलों को एहभियात नहीं दीती यूपी उप चुनाव में अब सपा ने लिस्ट जारी कर दी है अपने प्रत्याश्चियों के नाम ते कर लिए वही माहराश में सीएम का नाम ते हो यह धक ठाकने गुटने का है प्रियंका जी आपने के सवाल उठाया लेकिन जिस तरीके की सिती बनी हुई है दूसरी अने पार्टी आम आदमी पार्टी ने भी कहा कि अगर बेहतर तरीके से गड़बंधन धर्म अपनाया जाता तो शायद ऐसी इस सिती नहीं होगी देखें इंडिया अलायंस जो है एक मजबूत अलायंस है सब लोग एक बात के लिए committed हैं कि प्रजातंत्र और सम्विधान को बचाने की जिम्मेदारी हम पे है जो समानता पे विश्वास नहीं रखते हैं जो एक inclusive idea of इंडिया पे विश्वास नहीं रखते हैं इसी सोच और विचारधारा इंडिया में नहीं चल सकती है इसलिए गड़बंधन आया तो गड़बंधन मजबूती से आगे बढ़े जैसे जमूर किश्मीर में हमने गड़बंधन में national conference lead लिया है उनके नेत्वित्वा में ये लड़ाई जीती है कॉंग्रेस पार्टी ने तो ये समझना जरूरी है कि हाँ पर हम अपनी personal महत्वकांशाएं आगे रखकर कहीं ना कहीं हम अपनी fight को कमजोर करेंगे ये सही दशा दशा नहीं होगी और मैं फिर से दोराऊंगी कि हर्याना ने एक बड़ा संदेश भेजा है सभी को भेजा है और हम alliance का धर्म जो होता है और alliance को कैसे और मजबूत करें एक दूसरे के हाथ मजबूत करें इसकी कोशिश आने वाले चनावें चाहे महराच्रा हो जारकंड हो या दिल्ली हो उस पे ध्यान रखेंगे हार के कारणों को किस तरीके से आप देख रही है जो congress party का हर्याना में जो इससे दी हुई मुझे आंकलन करने की जरूती नहीं है कुमारी शेलजा जी ये सबका आंकलन चली रहा है वो लोग आपस में बाचीत करें गार सीरियस विचार विमर्श होगा कि जीती हुई जो हम देख रहे थे जीता हुआ माहौल था जहांपे इतना anti-incumbency था जहांपे एक आक्रोश था भारतिय जन्ता पार्टी के खिलाव एक माहौल ऐसा था जहां जन्ता उनसे trust थी उसको हम कॉंग्रिस पार्टी क्यों convert नहीं कर पाई क्यों alliances बंते-बंते रह गए यह सब एक विचार करने का विशह और अगर आप देखेंगे आमादी पार्टी जिंजिन सीतों पे लड़ी उन्होंने चोट पहुंचाई है तो कॉंग्रिस पार्टी को ही पहुंचाई है तो यह सारा देखना पड़ेगा कि कैसे एक मजबूत तरीके से उस राज्य का हित आगे रखकर हम काम करें